अब तो दोस्तों सिलाई किलास में आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत हैं दोस्तों आज की दो वीडियो में आपके सामने लेकर आया हूं वो पिलो कवर का नाप लेना है और इसकी मैं कटिंग आपको बताऊंगे पिलो कवर की और एक चीज यह बताऊंगे कि कल में इसकी स्टीचिंग करके आपको दिखाऊंगे तो वो थोड़ा यह प्लेन है नमारा पिलो कवर लेकिन मैंने जो बनाना है थोड़ा इसको बेल लगा के कुछ स्टाइलिश सा बनाना है डिपरेंट करके तो इंशालला मैं कल आपको उसकी स्टीचिंग करके पी बताऊंगे लेकिन पिलार जो अभी की वीडियो है उसमें मैं आपको इसका पिलो कवर कर नाप लेना बताती हूँ तो चलिए शुरू करते हैं लुड़को देखे पहले हम इस अपना जो प्लो कवर है वो ले ले लेंगे और इसको नापेंगे तो इसकी लंबाई आ रहे है दोस्तो हमारी 26 इंच एक कालवस पैन लेकर बैठ लिएगा लिया गए हमारी 26 इंच लैन था गए इसकी और यह देखे इसका यहां से हम रखेंगे 44 इंच आप क्या करना है दोस्तो цел कि देखें यह जो मीरा पिलो कवर्ण है यह मैंने पीछे से उपन करा है το पीछे से उपन करने का क्या है दोस्तों कि यहाँ पे फार उशाए फार से यहाँ से यह डी को प्लों किसम आधों है कि झाल किपिजू कोई आधे डी किम आधे कर उपसे कि और भी आधे एक सबसे बड़ा फायदा है।थカ还 के बाद भीजस हृए ओसा हुची कोलती है। आजकर टाईम किसी के पास हहा है। तो यह चीज जो है ताइम की बच्चत है कि इसमें ना हमें उसमें दो बार हमारा टाइमेस्ट होता था एक तो जब हम इसकी सिलाई लगा देते अब माल लेजिए हमें कबर दो होना है तो पहले तो हम उसको सिलाई को पांच मिंट लगा के निकालते थे और फिर जब अगली पाइदा और मुक्सान मैंने दोनों चीज़े बता दी कि अगर आप भी पिलो कवर को बीच में से खोलेंगे या उपर से खोलेंगे तो इसका जो यह वाला मैथड है कपड़े को चड़ा कर सीने वाला तो यह बहुत ज्यादा फाइदेवन्द है और मैं इसकी अगर पाइद वाला शुगरा